जैए श्री क्रिश्ण आईए प्रेय जनो द्वितिय अध्याय सांग की योग में प्रवेश करें द्वितिय अध्याय में उस शूप युग्त अर्जुन को शक्री के अंतर निहित कर्मों का किशव वर्ण करते हैं सांख यूग के द्वारा अर्जुन को आत्मा विश्रीर में श्री क्रिश्ण भेईद बतलाते हैं और सभी कर्मों को तिश्काम भाव हुकर पूर्ण करने को उध्य योग देते हैं जै श्री क्रिश्ण देखिद शाम अर्जुन सखा मत सूधन समझाई ए मानव कुशिष्ट तू कायरता न दिखाई ओ ननपुं सक फीर तू अब यश्कारी हो दुर्बलता को जाग कर अड़ा यूध को भेश्म द्राण है युद्ध में दाना मेरे पूट नाजी पाओं मारे के भोगर घर के तुली है कीशब गुरुजन मेरे कैसे उठाओं पार सीखा है इनसे मेरे करूं का के सीवा क्या अच्छा और क्या बुरा होगी जीत याहार जीना नहीं में चाहता जो दियाँ न को मा स्वधर मुस्ते मुहित्य हुआ गया धैर्य वीखों दिशा दिखाओं ये प्रभू कल्यान मेरा शुक सुखिता इंद्रियां सुझ न कोई उपाई देव तुले सुख राज से निम न पाई नहीं करूगा यूद में अरजुत क्रिष्ण सुना चुप हो गया फिर फिर संजे ये है बतिला सेनाओं के मद्धे में गया शोकी उसे चाँ हस कर बोले क्रिष्ण फिर उसको रही समझा बचन भूलेता यान के करता शोक अशोकी प्रान रहे या ना रहे यानी न करता शोकी अरजुन में तू कब नहीं कब नहीं थी ये लोग मोहन कर इसी देह सी नई रूप ना योग कौमार योवद है भला बाद जरा काच्छो बित्यु रुपान तर देह का मेरी करे ना ओ अरजुन क्यों तुझे दुख है क्यों तू मोहित हो नहीं ग्यात तुझे आत्मा मैं समझाओं तो परिवर्तन तेरी देह का भासन तुझे को हो कारण है तेरी आत्मा परिवर्त इतना हो बदले देह को जीव तेरा बदलाब दीन में हो तू समझे तिरी आत्मा अज्यान तेरा हो परिवर्तन इस देह में अरजुन पलबल हो अरजुन तेरी देह का अंद अवशी हो विकार होए तिरी देह का देही का ना हो छोड़ जाए इस देह को शोकी तुझे क्यों हो अरजुन इंद्र ये पूध से सुख दुख पैदा हो सर्थ गर्मरी तु ये लाके तु भी चलिते ना हो अरजुन जो सुख दुख का असर ना तुझे को हो मोक्ष की पगडंडी है पार लगाए तो दुख करके इस युद्ध का तु ना व्याक भी हो धैर्य धरे मी रजपुरशी मिलेगी मूंती तो असत कभी इकेता नहीं सत कान ना ओ अविनाशी ये आन्मा नाश कभी ना ओ बसती है तिरी दिह में जीव का साथ निभाई ले जाए तिरी जीव को जो रास ना आए करे प्रकाशित दिह को दिह स्वचालित हो जैसे भी जुद धारा सी यंत्र स्वचालित हो अजर अमरी आत्मा जन्मत्यों की पार नाशवान ये तिह है आती बारंबाई जू समझे ये अत्मा मारे मारा जाए अरजुन वो अज्यानी है ये मारे नमारा जाए जो जाने तू अत्मा है अपना शीरू क्या किसे कोई मारेगा जिसका नहीं सरू आत्मा कटे न शोस्त्रे से जले न अगनी जलाए जली लाना कर सके सूखे न पवन सुखा जल खल नग और वायू में और अगनी बेवास अर्जुन इंद्री सीपरी किसका है निवास जन्म मरण का चक्र है जन्म में तो मित्यू आए मरता पुनरी जन्म को काहे शोक्र मता अर्जुन इन सब वीरों का माया में है शरीर नहीं नित्य ये शरीर तू काहे होए अधीर जन्म पूर्व दिखता नहीं और मृत्यू के बाद दिखता है बस मत में काहे खरी विशाद आशर्य से कोई दिखता कोई करे बखात शवन करे कोई आत्मा ज्यान नहीं आसाथ निर्विकार है इस्थिर है और पुरा तन हुए अर्दी शूक्ष्म है अरिजुन ये मापुन इसे काहो शाश्वत है सर्व्यामी है है सनातन रूप कल्प ना से ए बरे कवे जाओ कवे दूँ अर्जुन जीवन त्रूत है ये खंड नैस काहो रोग शोक से है बरे आदि अन्त नाहो द्वैत अद्वैत सी है बरे भाव अभाव नाओ अर्जुन ये है तीजु मेरा की जो दिर में हो आत्मा का एकट्व ही क्यान इश्वरे रूप मन वाणी से है बरे वेरा वेश्व स्वरूप अर्जुन वेग से है बरे रोक न कोई पाई है ये इंद्रिये स्रूत नू कर्म से न बच पाई प्याग पुराने वस्त्र को लेता नया पहर देही जीन शरीर को नू तन देह ग्रवा अर्जुनी सिदी का बाल नवा का हो नहीं विशैई चिंतन का तू चिंतित ना हो है परा प्रकृति मेरी अर्जुन तीरा जीव गुण भरे अर्जुन मेरी सिस्थी का है बीज युद्ध है अर्जुन कर्म तीरा काहें चिलित हो जो छोड़े तू युद्ध को पाप लगेगा तो अर्जुन यूद्ध ना करने से दर्म हानी हो तो हत्म होईगी छत्रियता मान जाएगा खो कर्विचार छत्रिय धर्म युद्ध धर्म में हो निसंकोच तू युद्ध कर कल्यान कारी हो चत्रिय सुख ही युद्ध है पीरति जिसे सेया खुले सर्ग की कौन है जो ये अब सर्पा उपहो से तेरी सामर्थ का करेंगे शत्रू लोग अर्जुने सिसे क्या बड़ा होगा तच को छो कायर युद्ध बोलेंगी तू ना युद्ध में हो जीते तो सुख राजिन का मरे मुक्षि गति हो तजी युद्ध पर्राम को खानी लाव सुख दुख दिश्काम तू युद्ध करेंगे पाप से होगा अर्जुन सांथि दर्शन का वर्नन कर दिया तो निश्काम कर्म अब करने को बुद्ध योग दू तो सुन ले बुद्ध योग को निश्काम कर्म हो जाए कर्मों से बंधता नहीं कर्म सपल हो जाए नाश नहीं हलका इस में हलका दोश ना हो अर्जुन ऐसे योग से इस्तिर मूटी हो मने कर्म बिधी एक भे एक नहीं ही बूती हो जन्म प्रित्यों के ऐसी अर्जुन उतारती राओ रहे ना सकती तुझे को और फली चातो अर्जुन मोह की गलगल से पार लगाए तो अर्जुन फल आसाती लगी रहे जो तो इस्तर बूती ना रहे चित नवश में हो जुप युग हुप बीतों का पाने स्वर्डिये वो अर्जुन सकाम कर्म है अज्यानी है लोग लोकिक एश्वर्ये का वेद करें बखान परम लक्षी वेद का पूरा नहीं है ग्यान विशे भोग एश्वर्ये में जो प्रगाण आसकती सम्मोहित होता रहे होतिन भगवद भगती गूर ग्यान इन वेदों का जो हो जाए तो विशे भोग एश्वर्ये में आसकती ना हो विशे भीत की है प्रत्रित की दीनों गुण इन गुणों से दूरे रहे आत्परायन बन नहीं तलया भाती है जो ताल मिल जाए नहीं जरूरत विदों की आत्म ग्यान जो आए ना कर्म खली वासिन ना खली चाहो ना प्याग हो कर्म का ज्यान कर्म का हो अर्जुन समत्व उठी से पाप उन्य हो तू कर्म इस पुथी से कर्म बंदन हो तू अचली रूप सी जब पुथी इस तिर मुझे पर हो समभाव तुझको होगा तू बक्ती में हो रागि तुली शिस और इच्छा से अर्जुन कर्म जो हो वो इत्री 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 जिसमें सकाम कर्म को हो प्रम ते रहे तीरी पुथी लगा रहे मैं तो अर्जुन सकाम कर्म से पल भर सुक ही हो क्या भक्ति क्या सकाम है जो हो जाए ग्यान और जुन इंद्रिये त्रीपी से हट जाएगा तना निक्रिष्टि सकाम कर्म से मुगन कर भग दियो कर्म पल की वासना अद के दीन बोलो भले ही इंद्रिये भोगिर से जीव तुष्टि हो जाए अर्जुन भक्ति की विना आसकी ना जाए मतियोग सबसे बड़ा करें पाप से मूत जन्म मरण की चक्ति से भी होगा तुष्टि खत्म करें ये मूह को पुते तुझे को आए अर्जुन सकाम कर्म में वेरागी तुझे को आए सकाम कर्म वेरागी से पुधियों के आजाए दिव्यद्रिष्टि मेरी रहे कर्म सफल हो जाए क्या भाशा क्या बोलता जब इस्थर भूतिया अर्जुन हात चूणिता लक्षन देऊ बता विशे वासना त्यागता जो में मन में आए चित दिलीन हो आत्मा इस्थर भूति कहाँ ना शोक है अशुब से शुब से हर्ष ना हो मोह रहित जो पुर्शिर है यानी वो तो हो वेग्वति इंग्रिया ते अर्जुन बल्रवां बस में करना चाहे जो अर्थी उसका ग्यान कर की त्री सयम तू भक्ति परायन हो कर समर बन तू मुझे इस्तिर भूति हो चिंतन इंद्रिये विशे का आसकती उप जाए आसकती से काम फिरे क्रुध काम से आए क्रोध जगाए मोह को भ्यान ब्रामित हो जाँ पुधे नाश हो प्रामित से सर्व नाश हो जाँ रूप प्रचन्ड हो वायू का नाव निडो ले खाँ मन केंद्ड हो इंद्री पे उद्धी को ले जाँ रहता अचल समूत है लाकि नदी बेहे आए चीष्टा पूर्टी काम ना शान्ती कवे ना पार इच्छा इंद्री ये त्रिप्ती की ममता और अहन्तार शान्ती की दुश्मन है ये करीन का तिरस्तार कसता जून इंद्री ये विशे जैसी कच्छुआ ज्यानवान प्राणी बने इस तिरभूती संग रख के घट में ध्यान मेरा पकडली कर्म की डोर निश्काम भाव से कर्म कर पाले का तू छोर अर्युन निश्काम कर्म में कर्म जग ना हो ना आसाती कर्म में ना फली चाहू ना हूँ पुद्धि यूगिका चित्न वश्य में हॉई इस तिरभूती ना रहे शान्ती कैसे हो ये है गीता आग्यान ये है गीता आग्यान